नमुश्कार मैं हूप्रिया चली जानते हैं आज की 25 बड़ी खबरों को हावा का रुख बदलने से मौसम में कनकनी से मिली रहात लगाता ठंड के बढ़ते असर ने लोगों के आमदें चर्या को अस्त व्यस्त कर रखा था मगर अब मौसम विभाग की माने तो जल्द ही लोगों को ठंड से निजात मिलने की संभावनाय जताई जा रही है इतना ही नहीं मौसम विभाग का यह भी कहना है कि पच्छवा हवा के बंद होने के कारण मौसम में कंकनी का असर खत्म होता दिख रहा है अने वाले एक दो दुनों में कई जगों पर छिटपुट बारिश होने की भी संभावनाय जताई गई है बिहारी क्रिकेटर अपूर्फ आनंद का पटना एरपोर्ट पर हुआ भवे स्वागत पटना एरपोर्ट पर अपूर्फ के चाहने वालों ने उनका स्वागतम माला से किया इतना ही नहीं लोगों से मिलने के बाद अपूर्फ ने मीडिया से बाचीत की जिसके दोरान अपूर्फ ने कहा कि अंडर 19 में बिहार का नेत्रित्व करना मेरे लिए गर्व की बात है 20 जनवरी को होने वाली सिपाई भाहली की परीक्षा हुई स्थागित बिहार पुलिस सिपाई की 11,888 पदों के लिए 20 जनवरी को होने वाली परीक्षा को स्थागित कर दिया गया है हाला कि 12 जनवरी को किसी तरह यह परीक्षा ले ली गई थी मगर 20 को होने वाली इस परीक्षा के स्थागित करने का आदेश जारी किया गया है जिसके बाद अब अभिहर्थियों को अगली तारीक के एलान का इंतिजार करना होगा वहीं सिक्षा विभागने परीक्षा स्थागित होने की मूल वज़े अभी तक साजा नहीं की है STET 2019 के अड्मिट कार्ट 17 जनवरी को होंगे जारी STET के आधिकारिक वेबसाइट www.bsebstet 2019.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं जहां पर अभिहर्थियों को केवल अपना यूजर आईडी और पासवर्ट डालना होगा पटना में तकनीकी सहायकों की हुई न्यूक्ति जिसके तहट पटना के जिलाधिकारी कुमार रवी ने सभी 69 नव न्यूक्त तकनीकी सहायकों की न्यूक्ति पर मुहर लगाई है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे सभी नव न्यूक्त सहायक मुखमंत्री नितीश कुमार के गली नली योजनौँ और गृरामीन पेजल निश्य योजना को सफल बनाने के लिए किया गया है। इतना ही नहीं इन दोनों योजनाओं के सफलता पुरव क रियान अभ्यन के लिए अन्य 96 अभियर्थियों की कांसलिंग भी की गई है। जिन में से 70 अभियर्थियों का चेयन होते हो मगर राज़ानी पटना बिहार के बाकी सभी जिलों से ज्यादा सुरक्षित है इसके अलावा NCRB ने कानपूर को भी बुज़ुर्गों के लिए सबसे सुरक्षित शहर की सूची में जगे दी है वहीं अगर हम महराश्य की बात करें तो महराश्य को इस सूची में सब से आखरी स्थान प्राप्त हुआ है मार्च महीने तक गौतम स्थान स्टेशन का बदल जाएगा स्वरूप अब पुलिस सकती से पेश आने वाली है जिसके तहत अब बिहार पुलिस ऐसे तेजगती में वाहन चलने वालों पर रोक लगाने के लिए इंस्पेक्टर वहिकल खरीदने जारी है यह गाड़ी एक किलोमेटर दूर से तेजगती में आरहे वाहन को ट्राक कर लेगी अभिया गाडियां केवल दिल्ली और महराश्ट पुलिस के खेमे में मौजूद है मगर जल्दी यह बिहार पुलिस के पास भी उपलब्ध हो जाएगा जिससे सडकों पर तेजगती से चलने वाले वाहनों से होने वाले और प्रिये वाक्यों पर भी रोक थाम लगाया जाएगा अब आईए जानते हैं बिहार की जानिमाने हस्ती के बारे में आज हम बात करेंगे नरेश मंडल की बिहार के समस्तिपुर जिले में जनमे नरेश डारेक्टर एडिटर और प्रिडियूसर है नरेश को उनकी पहचान साल 2018 में लोक आस्था के महापर्व छट पर किये गे उन नहीं नरेश मंडल ने तो कई मैथली फिल्मों के निर्देशन में भी काम किया है इसके साथ ही कई टीवी सीरिल्स का भी उन्होंने निर्देशन किया है जिसमें तीन भहुरानिया जीवन साथ ही लागी तुछे लगए ये उन दुनों की बात है जैसे सीरिल्स के नाम शाम के सम्मान में यह टावर का निर्मान गिद्धौर रियायत के राजा महराज चंद्रचूट सिंग के द्वारा 1906-1907 में कराए गया था इसके लावा आप सिकंद्रा में सित्मानेतुला मंदिर और खेरा की दुर्गा मंदिर भी देखने जा सकते हैं जिनका एतिहासिक हीने पौरानिक महत विभी है प्रसिद महोटसव में यहां दशेरा में मनाई जाने वाली गिद्धौर महोटसव की अपनी पहचान है जिसमें हर साल विभीन कलाकार अपनी प्रसुतियां पेश करते हैं लगुजलसंस,ादन विभाग ने निकाली नियुकतियां बिहार सरकार के लगुजलसं,ादन विभाग ने कनिया अभियन्ता अजैनिक एवं यांतरी के लिए कुल 200 पदों पर नियुक्ति के लिए आवेधन पत्र की मांगी है ये नियुक्ति अभी तो एक वर्षी आवधी के लिए सम्विता पर होगी लेकिन बाद में स्थाई होने की संभावना है इन पदों के लिए अगर हम सक्ष्नी क्योगिता की बात करें तो असैनिक पद के लिए सिविल इंजीनिरिंग में और कनिय अभियांता यांतरी के लिए मेक्यानिकल इंजीनिरिंग में डिप्लोमा होना अनिवार है इच्छुक अभिहर थी 31 जनवरी तक minor irrigation.bihar.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं इसके साथ ही इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारियों के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर जाकर ले सकते हैं खेलो इंडिया यूथ केम्स में पटना और मधुबनी का रहा बोलबाला हाली में गुहाटी में आयोजित खेलो इंडिया यूथ केम्स में बिहारियों का बोलबाला दिखा जहां पर पटना के निखत खातून और मधुबनी की खुश्बु कुमारी की जोड़ी को लोन बॉल स्पर्धा में स्वन पदक मिला आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे लोन बॉल स्पर्धा में निखत और खुश्बु ने जहारखन की टीम को 14-13 से हराय था प्रदूशन नियंत्रत में केद्र सरकार और राजी सरकार आएंगे साथ बिहार में प्रदूशन के बढ़ते सर को देखकर केंद्र सरकार और राजी सरकार ने एक साथ मिलकर काम करने का फैसला किया है जिसके तहर दोनों सरकार मिलकर बिहार संग्र हाले में आयोजित होने वाले 64 सम्मेलर का हिसा बनेगी जहां पर खबरों की माने तो अब तक केंद्रियों और पिहार, राजी प्रदोशन नियंतरन परिशत, समीतियों के अध्यक्षों और सदस्यों के सम्मिलित होने की पुष्टी की गई है इतना ही नहीं मुख्यमंत्री नितीश कुमार और उप्मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के आगमन की अपचारी घोशना भी कर दी गई है C.A. के समर्थन में विपक्ष को घेरा गिरी राज सिंग ने अपने संसिदिय चेतर बेगुसराय में C.A. के समर्थन में आयोजीत एक सभा को सम्मूधित करने के दोरान भाजपा के बड़बोले नेता गिरी राज सिंग ने विपक्ष पर जम कर बयान बाजिया की जिसके तहट उन्होंने कॉंग्रिस परतंच कसते वेह कहा है कि CA पर विपक्षी सरकार लोगों को भ्रमित करने का काम कर रही है उन्होंने आगे कहा है कि कॉंग्रिस की यही मंचा है कि वह पाकिस्तान से आए हिंदूओं को भारत में आशार ना मिलने दे पाए मगर हमारी सरकार घर-घर जाकर कॉंग्रिस के इस कदम पर पानी फेर रही है पत्ना में बढ़ा आटो किराया पत्ना में आटो से सफर करने वाले सभी आमनागरिकों के लिए एहम सूशना अब पत्ना में आटो का किराया बढ़ा दिया गया है शिंखला के एवज में कतार खड़ा करने जा रहे हैं उपेंद्र खुश्वा, रालोसपा प्रमुक उपेंद्र खुश्वा, मुख्मंत्री नितीश कुमार के नक्षे कदम पर चल रहे हैं जहां एक और मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने अपने जल जीविन हरियाली आत्रा के दहत 19 जनवरी को श्रिंखला बनाने का एलान किया है वहीं इसके उलट रालोसपा प्रमुक उपेंद्र खुश्वाह सिक्षा और रोजगार के मुद्धे को लेकर 24 जनवरी को कतार बनान इसक्रम में लगातार CAA और NRC का विरोध कर रहे पपुयादब ने पटना के सब्जी बाग में एक बार फिर से सरकार को आड़े हाथो लेते वे आमजंदा को सरकार के लिये हुए फैसले का विरोध करने की नसीहत दी है साथी साथ यह भी कहा है कि केंद्र सरकार अपनी नीतियों को आमजंदा पर थोपना चाहती है इतना ही नहीं पपुयादब ने तो युवाओं को भी CAA और NRC के खिलाफ बोलने की नसीहत दी है वैशाली में बोले ग्रिहमंत्री अमिश्चा, CAA और NRC के मुद्दे पर लोगों को जागरू करने के लिए ग्रिहमंत्री अमिश्चा बिहार के दोड़े पर थे शुंकला के निर्मान के लिए रविवार को भी सरकारी कारियाले पहुचेंगे अधिकारी जलज़ीवन हर्याली योजणा के तहत 19 जनवरी को अब तक कि सबसे बड़े शुनकला के निर्मान के तैयारिया जोरोशोर से चल रही है इस श्रेंखला को सफल बनाने के लिए भिहार सरकार ने सभी सरकारी अधिकारियों को यह निर्देश जारी करते वे कहाई कि आने वाले इस रविवार को भी सभी सरकारी अपने अपने कारियाले में उपस्तित होंगी जिसकी जानकारी सामाने प्रसाशन विभाग के अपर मु विधान सबाचुनाव की रनीती बनाने में जुटे हुए हैं जिस पर राजनेतिक बयानबाजियों का आना भी स्वभाविक है। इसक्रा में राजदनेता तिजस्वियादब ने प्रशान की शोर पर टिपणी करते वे कहाए कि वो राजनेता नहीं बल्कि एक प्रफेशनल है। उन्हें जहां अपना फाइदा दिखेगा वो वहीं काम करना ज्यादा पसंद करेंगे। कोहली को मिले Spirit of Cricket Award पर पाकिस्तानी तेजगेन बाज ने दी प्रतिक्रिया। के इन बास करार दिया है, दोनों एक दूसरे की हमेशा समर्थन करते नजर आए हैं। अब आईए जानते हैं आवले के फाइदे के बारे में, आज हम बात करेंगे गुणों की खान आवले के बारे में, जिसके बारे में कहा जाता है कि यह एक सर्वगुन संपन फल है। करकी सर्दी के मौसा में एक आवला प्रते दिन सेवन करने से शरीर से जुड़ी विभिन समस्याओं से निजात मिल जाता है। शोद की माने, तो आवला हमारे शरीर को ठन के मौसा में अंदर से गर्म रखता है और शरीर पर ठन का असर नहीं पढ़ने देता है। को जदियो करने वाली हैं, जिसके तहर जंतादल युनाइटेट ने पटना में जगे जगे पर अपने पोस्टर्स लगा दी हैं। आपकी जानकारी के लिए पोटादे 20 जनवरी को जदियो महराना प्रताप की पुन्य दिथी पटना में मिलर स्कूल में मनाने जा रही है जिसका उदगाटन मुख्यमंत्री नितीश कुमार के हाथों से करवाय जाएगा। ग्याथो जदियु द्वारा आयुजित किये गए इस कारिक्रम में जल जीवन हर्याली आत्रा से जुड़े मुख्यमंत्री नितीश कुमार के विभिने जिलो के हुए दोरे से लोगों को अफगत करवाय जाएगा।